शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 158। तो आप लोग पहले से अच्छे से लेबल कर लेंगे। हिंदी की वर्कशीट है, क्लास फर्स्ट है, लिख लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। चलिए अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, आज हम स्वरों और उनकी मात्राओं का पुनः अभ्यास करेंगे। यानी आपको पता है हिंदी में दो तरह के होते हैं, एक होता है स्वर, एक होते हैं व्यंजन, है ना। का छोटे आ से लेकर, कहाँ से लेकर, छोटे आ से लेकर आह खाली तक ये आपके होते हैं स्वर, और फिर का से लेके आपके ज्ञा तक होते हैं व्यंजन, ठीक है। तो आज हम लोग स्वरों को पहचानेंगे और उनकी मात्राओं का भी अभ्यास करेंगे। तो देखिए यहाँ आपका पहला प्रश्न दिया गया है, आइए नीचे दिए गए स्वरों और उनकी मात्राओं को देखें और उनका उच्चारण करें, यानी उन्हें पढ़कर देखें। तो चलिए पढ़ते देखिए, ये बड़ा आ है तो बड़े आ की मात्रा केवल एक डंडा होता है, ठीक है। ये छोटी ई है तो छोटी ई की मात्रा इस तरफ से लगती है, कोई भी आप शब्द अक्षर लिखेंगे तो उसे इस तरफ से लगती है छोटी ई की मात्रा, और वहीं आप कोई अक्षर लिखते हैं उसके इस तरफ से जो मात्रा लगती है वो होती है आपकी बड़ी ई की। उसके बाद आप कोई अक्षर लिखते हैं और उसके नीचे ऐसे मात्रा लगती है, ये होती है छोटे ऊ की, और वहीं आप ऐसे अक्षर लिख के इस तरफ से मात्रा लगाते हैं तो होती है बड़े ऊ की, ठीक है। और अगर इसी के सर पे हम ऐसे एक मात्रा लगा दें, ये होती है ए की, ठीक है। तो अब आपको अभी ए तक ही समझना है तो हम ए तक ही पढ़ लेते हैं। तो अब आपको मात्राएं तो समझ में आ गई। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, लिखा है स्वरों को उनकी सही चित्रों से मिलाइए। तो छोटे आ से क्या होता है, छोटे आ से अनार, है ना, बड़े आ से आम, छोटी से इमली, है ना। तो इस तरह से आप मिला सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं। बड़ी ई से क्या होता है, बड़ी ई से, अब आप मिलाएंगे बड़ी ई से ईद, ठीक है। फिर उसके बाद क्या मिलाएंगे, छोटे ऊ से उस्तरा, बड़े ऊ से ऊन, ठीक है, और ए से एक, सॉरी ये ए से एक, ठीक है। आम तो ऊपर हो गया ना, बड़े आ से आम ये हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसे आसानी से मिला लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। इसका चित्र आप लोग मम्मी से बनवा लेंगे, वो आपकी हेल्प कर देंगी। आगे देखिए यहाँ लिखा है, आइए बच्चों आप कुछ गुनगुनाए। तो देखिए यहाँ पे सारी मात्राएं बनी हुई हैं। तो देखिए पढ़ते हैं क्या लिखा है, आ से अनार, बड़े आ से आम, करो समय पर सारे काम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से एक, सदा सत्यों की होती जीत, यानी जो हमेशा सच बोलेगा हमेशा उसकी जीत होगी।
छोटे उससे उल्लू, बड़े उससे ऊन, कभी ना बोलो किसी से झूठ, ठीक है? ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, सदा रहे चेहरे पे रौनक, ठीक है? तो इस तरह से आप लोग ने ये कविता भी पढ़ ली। अब यहाँ आपका लिखा है, नीचे दिए गए स्वरों का अभ्यास अपनी कॉपी में लिख कर कीजिए। तो अब आपको यहाँ पे अपनी कॉपी पे छोटे आ से अनार, बड़े आ से आम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटे उ से उल्लू, बड़े उ से ऊन, ए से एड़ी, ऐसे लिखकर आपको करना है। अब आगे लिखा है note note for teacher. Reach out to the children for better understanding of the worksheet as per need, यानी अपनी आवश्यकता के अनुसार worksheet को अच्छे से समझाएं। टीचर आपको समझाएंगे, मैंने समझा दिया है, मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके अलावा आपके पेरेंट्स को कहा गया बच्चों को बताएं कि सदा सच बोलने से अच्छी बात होती है ना। बच्चों से पूछिए कि क्या उन्होंने कोई ऐसी घटना याद है जहां उन्होंने सच बोलने का साहस किया हो और उसके लिए उन्हें प्रशंसा की गई हो। यानी जैसे अब अगर आप होमवर्क नहीं करते हैं तो आप झूठ नहीं बोलेंगे, बहाना नहीं बनाएंगे, आप सच बोल देंगे कि मैम हमने होमवर्क नहीं किया, लेकिन हाँ हम इसे कल कंप्लीट करके आपको दिखा देंगे, है ना। तो झूठ बोलने से कोई फ़ायदा नहीं, आप एक झूठ बोलेंगे उसके लिए आपको दस और झूठ बोलना पड़ेंगे और एंड ऑफ द डे क्या होता है, आप पकड़ लिए जाते हैं, है ना। तो इसलिए हमेशा याद रखिए, सच अच्छे बच्चे बोलते हैं और जो झूठ बोलते हैं वो गंदे बच्चे होते हैं। आप लोग क्या करेंगे, प्रॉमिस कीजिए मुझसे, हमेशा सच बोलेंगे, ओके। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.